Welcome to pioneer classes. हम लोग टेंथ क्लास का दूसरा किताब हिंदी का वर्णिका का चौथे कहानी पे हैं। आपने तीन कहानियां पढ़ी, आपका दही वाली मंगम्मा, ढहते विश्वास और माँ। इसको आपने कहाँ कहाँ लिखा हुआ था इसको देखा। अब हम लोग पढ़ते हैं नगर। सुजाता का लिखा हुआ है। सुजाता सुंदर लोग जहाँ जाते हैं शहरों में, और वो है क्या, चेन्नई। ठीक है, तो चेन्नई या कह सकते हैं तमिलनाडु का वो शहर है। ठीक है, तो लेखक परिचय। इस कहानी के लेखिका का जन्म तमिलनाडु के चेन्नई में हुआ था। सुजाता का वास्तविक नाम एस रंगराजन था। एस रंगराजन था। ये आपसे पूछा जाएगा कि सुजाता का पूरा नाम क्या था, एस रंगराजन। इन्होंने अपनी रचना शैली के द्वारा तमिल कहानी विधा में एक अभूतपूर्व परिवर्तन कर तमिल कथा साहित्य को समृद्ध किया। यही कारण है कि इनकी रचनाएं अत्यधिक लोकप्रिय हो गई। प्रस्तुत कहानी नगर आधुनिक तमिल कहानियाँ आधुनिक तमिल कहानियाँ National Book Trust of India से संभार से लिया गया है और इसके अनुवादक हैं, मतलब हिंदी में जो आप पढ़ रहे हैं ये लिखा हुआ तमिल में है, हिंदी में आप किनकी वजह से पढ़ रहे हैं, के एम जमुना की वजह से पढ़ रहे हैं, के एम जमुना। अब हम लोग पाठ पे बात करते हैं। पाठ परिचय। प्रस्तुत कहानी नगर व्यंग प्रधान है। याद रखें ये कहानी कैसा है, व्यंग प्रधान है। ठीक है, कहानी है, इसमें व्यंग कसा गया है, किस पे, नगर पे व्यंग कसा गया है। नगर व्यंग प्रधान कहानी है। ये याद रखना बहुत जरूरी है क्योंकि हर कहानी में अलग अलग चीजों की प्रधानता थी। इसमें कहानीकार ने नगरीय अव्यवस्था पर कटाक्ष किया है कि किस प्रकार ग्रामीण भोली भाली जनता के साथ नगर में उपेक्षा बदसलूकी होती है। यह कहानी एक ऐसी लड़की से संबंधित है जो आज की मैदूर मदुरै आई है। उसकी माँ बल्ली अमाल, बल्ली अम्माल, माँ बल्ली अम्माल अपनी पुत्री पापती के साथ मदुरै स्थित बड़े अस्पताल में, ये जगह का नाम है मदुरै, <coughs> मदुरै स्थित बड़े अस्पताल के बहिरंग रोगी विभाग में, बहिरंग रोगी विभाग के बाहर बरामदे पर बैठी प्रतीक्षा कर रही थी कि उसकी पुत्री को बुखार था। गांव के प्राथमिक चिकित्सा केंद्र के डॉक्टर ने नगर के बड़े अस्पताल में ले जाने का सलाह दिया। बड़े अस्पताल के डॉक्टरों ने उसकी जांच कर उसे एडमिट भर्ती करवा देने को कहा।
कहा, बल्ली अम्माल अनपढ़ थी, वह इतना भी नहीं जानती थी कि पेशेंट किसे कहते हैं। फिर भी उसे विभिन्न दफ्तरों में चीट लेकर जाने को कहा जाता है। डॉक्टर के आदेश की अवहेलना कर उसकी पुत्री को एडमिट नहीं किया जाता है। तंग आकर वह वहां से विदा हो जाती है और दूसरे दिन जब बड़े डॉक्टर पाप्ती को अनुपस्थिति देखकर जानकारी लेते हैं तो पता चलता है वो वहां से विदा हो चुकी है। इससे स्पष्ट होता है कि नगर की व्यवस्था अति अस्त व्यस्त हो गई है, जहां पैसे पर खेल होता है, गरीब एवं ग्रामीण के लिए कोई जगह नहीं है। अब कहानी के सारांश पे आते हैं। मैं मदुरै के एक बड़े अस्पताल में बल्ली अम्माल अपनी लड़की पाप्ती के साथ बहिरंग विभाग में के बरामदे में बैठी प्रतीक्षा कर रही थी। पाप्ती को बुखार था, उसे लेकर गांव के प्राइमरी हेल्थ सेंटर गई तो डॉक्टर ने कहा, सुबह की पहली बस से बड़े अस्पताल पहुंचो। स्ट्रेचर पर बेहोशी सी परी पापती को घेरे छह डॉक्टर खड़े थे। बड़े डॉक्टर ने उसका सिर घुमाकर देखा, पलकें उठाकर देखा, गालों को उंगली से दबाकर देखा, फिर बोले, acute case of meningitis, acute case of meningitis. फिर बारी बारी से दूसरे डॉक्टरों ने देखा। बड़े डॉक्टर ने एडमिट करने को कहा। बल्ली अमाल ने बड़े डॉक्टर की ओर देखकर पूछा, बाबूजी बच्ची अच्छी हो जाएगी ना? डॉक्टर ने कहा, पहले एडमिट करवा लो, इसे केस को मैं स्वयं देखूंगा। डॉक्टर धनशेखरन श्रीनिवास डॉक्टर धनशेखरन श्रीनिवासन को सारी बात समझाकर बड़े डॉक्टर धनशेखरन से धनशेखरन श्रीनिवास को सारी बात समझाकर बड़े डॉक्टर बड़े डॉक्टर के पीछे दौड़े, मतलब वो चले गए, समझाकर चले गए। और हुआ क्या कि पीछे दौड़े। श्रीनिवास ने बल्ली अमाल से कहा, ये लें, इस चीट को लेकर सीधे चली जाओ, सीढ़ियों के ऊपर कुर्सी पर बैठे सज्जन को देना, बच्ची को लेटी रहने दो। बल्ली अम्माल चीट लेकर सीधे चली गई। कुर्सी खाली पड़ी थी। थोड़ी देर बाद सज्जन अपने भांजे को भर्ती कराकर लौटे। सबको लाइन लगाने को कहा। आधे घंटे बाद अम्मी बल्ली अम्माल से कहा, इस पर डॉक्टर के दस्तखत नहीं है, दस्तखत करवा लो। फिर बे वेतन आदि के बारे में पूछकर चीट देकर कहा, इसे लेकर सीधे जाकर बाएं मुड़ना, तीर का निशान बना होगा, अड़तालीस नंबर कमरे में जाना। बल्ली अमाल को कुछ समझ में नहीं आया। ये इधर उधर घूमकर एक कमरे के पास पहुंची। वहां के आदमी ने चिट ले ली। कुछ देर बाद पाप्ती का नाम पढ़कर कहा, इसे यहाँ क्यों लाई, ले इसे लेकर सीधे चली जा, और अपनी काम में लग गया। फिर एक आदमी को लगा दिया। बल्ली अम्माल उसके पीछे दौड़ती चली। वहाँ बड़ी भीड़ थी। एक आदमी ने चीट रखकर आधे घंटे बाद नाम पुकार कर कहा, इस समय जगह नहीं है, कल सवेरे साढ़े सात बजे आना। बल्ली अमाल भागी भागी चक्कर काटकर सीढ़ी के पास पहुंची। बगल का दरवाजा बंद था। इसी में उसकी बेटी स्ट्रेचर पर पड़ी दिखाई दी। पास वाले आदमी ने गिड़गिड़ा कर बोला, दरवाजा खोलिए, मेरी बेटी अंदर है। उसने कहा, सब बंद हो चुका है, तीन बजे आना। इसी बीच एक आदमी ने कुछ पैसे देकर दरवाजे खुलवाया। बल्ली अमाल भीतर दौड़ी गई और पापती को कलेजे से लगाकर बाहर आई। फिर बेंच पर बैठकर खूब रोई। इसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि अगले दिन सुबह तक क्या करे। फिर सोचा, इस मामूली बुखार ही तो है, वापसी चलते हैं, वैद्य जी को दिखा दूंगी, माथे पर खरिया मिट्टी का लेप कर दूंगी और अगर पापती ठीक हो गई तो वैद्य सवरनेजीज के मंदिर जाकर भगवान को भेंट चढ़ाऊंगी। बल्ली अमाल का साइकिल रिक्शा बस अड्डे की ओर बढ़ चला। इस कहानी को पढ़ते वक्त अगर आप सच में एक स्टूडेंट्स के तौर पे हैं तो इस परिस्थितियों को बदलना केवल और केवल आपके हाथ में है। अगर ये परिस्थितियाँ, अगर आप अपनी पढ़ाई ठीक से न करें तो ये परिस्थितियाँ कभी बदलेगी ही नहीं। इस परिस्थितियों को बदलने की जिम्मेवारी आप पे होती है। तो ये कहानियाँ जो भी आप पढ़ रहे हैं, इन परिस्थितियों को कैसे बदला जाए, आपको पढ़ने का कारण ये होना चाहिए। क्योंकि अगर आप उस स्थिति को केवल समाज की स्थिति मान के चलते हैं और उसमें कोई भी बदलाव आप नहीं कर सकते हैं तो आपका विद्यार्थी कहलाने का हक नहीं है। इस स्थिति को बदलना ही आपकी जिम्मेदारी है, हमारी जिम्मेदारी है। हमने एक काम लिया है इसको बदलने के लिए, आप कोई दूसरा काम लें, परंतु इस स्थितियों को जब तक नहीं बदला जाएगा, बदलने के लिए सोचा नहीं जाएगा, तब तक लोग उसी अंधविश्वास की ओर दौड़ते रहेंगे। गुड लक, फिर मिलेंगे अगले कहानी के।